नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? केवल बॉलीवुड की ही नहीं, हॉलीवुड की मूवीज भी कभी-कभी हमको बेवकूफ़ बनाती हैं। वो बात यहाँ पे इस साइंटिफिक फैक्ट से आपको पता चलेगी। हालांकि इतने साइंटिफिक फैक्ट्स नॉर्मल कर इंसान जानने में इंटरेस्टेड रहता नहीं है, बट चूंकि आप नॉर्मल की कैटेगरी में नहीं आते हो, आप लोग यूपीएससी की प्रिपरेशन करने वाली कैटेगरी में आते हो, तो आपको ये इन्फॉर्मेशन जानना जरूरी है। जुरासिक पार्क की मूवीज में कुछ गलत इन्फॉर्मेशन उनको दिखाई जाती है, हालांकि ऐसा कुछ गलत नहीं दिखाया जाता, बट फिर भी रिसेंटली एक स्टडी पब्लिश की गई है रॉयल सोसाइटी ओपन साइंस की नीदरलैंड्स के द्वारा, ठीक है ना। नीदरलैंड्स में जो रॉयल सोसाइटी ओपन साइंस है, वहां के पैलेंटोलॉजिस्ट ने एक स्टडी पब्लिश की है। नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ पैलेंटोलॉजिस्ट किसको बोलते हैं। और ये बोला गया कि एक प्री हिस्टोरिक डायनासोर की स्पेशी को इन्होंने आइडेंटिफाई किया है जिसकी प्रेफर्ड वॉकिंग स्पीड केवल पांच किलोमीटर पर आवर थी। मतलब वो केवल पांच किलोमीटर पर आवर की मैक्सिमम स्पीड पे चलना प्रेफर करता था, और पांच किलोमीटर पर आवर की एवरेज वॉकिंग स्पीड एक ह्यूमन की भी होती है। और अगर आप देखो तो ह्यूमंस कितना धीरे धीरे चलते हैं। इस स्पेशी का नाम क्या था? ओवरऑल अगर आप इस पूरे की पूरी पीपीटी की बात करो तो ये टॉपिक न्यूज में क्यों है, साइंस एंड टेक में ये टॉपिक स्पेसिफिकली आपको काम कर सकता है। यहाँ पे आपको डायनासोरस की एक स्पेशी के बारे में याद रखना है, Tyrannosaurus रेक्स। एक्चुअली में इसका आंसर यहाँ पे Tyrannosaurus ही है। ओके, ये आंसर भी याद रखिएगा। और इसके रिस्पेक्ट में यहाँ बातचीत क्यों हो रही है, रिसर्च क्या बोलती है, और कितने टायरानोसोरस उस समय पे अर्थ में एग्जिस्ट करते थे, क्या ये इंडिया की जमीन पे भी एग्जिस्ट करते थे, इन सब चीजों के बारे में हम लोग यहाँ पे बातचीत करेंगे। एक ब्रीफ सी वीडियो होगी, एक छोटी सी साइंस एंड टेक की इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी। 1993 की ब्लॉकबस्टर जो मूवी थी जुरासिक पार्क, उसका एक सीन भी आजकल आपको यूट्यूब पे मिल जाएगा। मैंने उस सीन का ये लिंक यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया, आप चाहो तो इस वीडियो को जाके देख सकते हो। वहां पे जो एक्टर है जेफ गोल्डम उनका नाम है, उसमें डॉक्टर इयान मैल्कम का रोल प्ले कर रहे हैं। तो एकदम से चुपचाप ही जीप में बैठे हुए होते हैं, इनको शायद पानी में कुछ दिखता है तो अपने दोस्तों से कहते हैं जल्दी आओ जीप में बैठो, भागने लगते हैं। पीछे से एक बड़ा सा गाइगेंटिक डायनासोरस निकल के आता है। कहा जाता है कि वो जो डायनासोरस है ना वो T.Rex है। T.Rex मतलब टायरानोसोरस। हालांकि मैं आपको बता दूं डायनासोरस की बहुत सारी अलग अलग स्पेशीज है, इसमें जो सबसे बड़ी और सबसे खतरनाक स्पेशी मानी जाती है वो T.Rex है। तो जब इस डायनासोर ने इस ग्रुप को दौड़ाया तो ये अपनी जीप लेके भागे और वहां पे बोले must go faster, must go faster, मतलब डायनासोर बहुत तेजी से आ रहा है, जल्दी जीप दौड़ाओ। अब यहाँ पे जीप ठीक ठाक स्पीड पे दौड़ रही थी, लेकिन तब भी डायनासोरस इनके पास पहुंच रहा था। तो यहाँ पे जो स्टडी पब्लिश हुई है रॉयल सोसाइटी ओपन साइंस की पैलेंटोलॉजिस्ट के द्वारा नीदरलैंड्स में, उसने ये बोला है कि ये जो Tyrannosaurus हैं जिनको इस मूवी में दिखाया गया था, इनकी जो प्रेफर्ड वॉकिंग स्पीड थी वो है बस पांच किलोमीटर प्रति आवर। तो अगर जिस स्पीड से ये लोग चल रहे थे जीप में, ये डायनासोरस इनको पकड़ नहीं पाता। मतलब कुल मिला के मूवीज में चीजें गलत तरीके से दिखाई जाती है। कुल मिला के स्टडीज में ये सब चीजें पॉइंट इसलिए की जाती है ना क्योंकि साइंटिफिक स्टडीज होती हैं बोरिंग, और साइंटिफिक स्टडीज को लाइवली बनाने के लिए कोई ना कोई ऐसा कोरिलेशन चाहिए होता है कि हाँ भाई लोगों को लगे कि कुछ बात है। तो मैंने आपसे बोल दिया कि जुरासिक पार्क का ये सीन है, तो हो सकता है आप इस लिंक पे जाके एक बार जुरासिक पार्क का ये पर्टिकुलर सीन देख लो, तो शायद आपको चीजें थोड़ी इंटरेस्टिंग लगने लगे। वैसे तो देखिए इस प्रकार की न्यूज बोरिंग ही होती है।
फिर बात की जाए, एक स्टडी इनके रिस्पेक्ट में साइंस में और छपी थी लास्ट वीक कि इनके रिस्पेक्ट में टायनोसोरस के रिस्पेक्ट में ऐसा बोला गया है कि over the course of two to three millennia, एक मिलेनिया बराबर होता है एक हज़ार साल के, तो दो से तीन मिलेगा मतलब दो हज़ार से तीन हज़ार साल में ऐसा बोला गया है कि लगभग 2.5 बिलियन T.Rex जिए हैं और मरे हैं कहां पे, अर्थ पे। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया है, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया, कर दीजिए। इस प्रकार की वीडियोस को जरूर शेयर करिए, क्योंकि इस प्रकार की वीडियोस चैनल को बोरिंग बनाती हैं और एजुकेशन चैनल हमेशा से, पढ़ाई हमेशा से बोरिंग रही है, सबके लिए बोरिंग रही है, इसमें आपकी गलती नहीं है, है ही ऐसी चीज़। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि बहुत सारे लोग देख सकें। तो बोरिंग होने के बावजूद भी कंटेंट की व्यूएबिलिटी थोड़ी बढ़े। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ के लिए, और अगर आपको मेरे चैनल से फ़ायदा मिल रहा है तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प भी कर सकते हैं। आप चैनल की Playlist सेक्शन में जाइए, कौन कौन सी वीडियोस की Playlist है मैंने वहाँ अपडेट कर रखा है, आप अपने काम की Playlist आइडेंटिफाई करके पढ़ सकते हैं। तो tyrannosaurus रेक्स स्पीशीज के बारे में कुछ जानते हैं। ज़्यादातर मूवीज़ में, ज़्यादातर स्टोरीज में जिन डायनासोर्स को पोर्ट्रे किया जाता है उन tyrannosaurus को ही किया जाता है। क्योंकि ये बहुत बड़े थे, इनको फियरसम ईटिंग मशीन जो सबसे ज़्यादा हैवी, बल्कि और डेंजरस किस्म के डायनासोर्स एग्जिस्ट माने गए हैं हमारी पृथ्वी पे, वो tyrannosaurus रेक्स ही हैं। ऐसा बोला जाता है कि they were active at the end of Cretaceous period. Cretaceous period का एंड था लगभग 66 मिलियन से 68 मिलियन ईयर्स अगो, मतलब साढ़े छह करोड़ साल पहले से एग्जिस्ट करते थे। मूवीज में अभी इनको दिखा दिया जाता है। इन स्पीशीज की जो हाइट थी वो लगभग 12 फीट थी और जो लंबाई थी 40 फीट और वजन 4000 किलो से 7000 किलो। अगर आज की डेट में आप सबसे वजनदार एलिमेंट की बात करो तो हाथी। हाथी एक ऐसा एलिमेंट है, मतलब एक ऐसा एनिमल है जो आपको बहुत वजनदार मिलेगा। तो जो एशियन एलिफेंट है वो 6000 किलो का है। आप कह सकते हो अफ्रीका के जो बुश एलिफेंट होते हैं ना, वो सबसे खतरनाक हैवी होते हैं, वो 6000 किलो के होते हैं और कितने बड़े होते हैं वो, और कहीं ना कहीं उसके कंपेयर का था ये डायनासोरस। ये जो tyrannosaurus रेक्स नाम की डायनासोर की स्पेशीज थी, ये आज का जो वेस्टर्न यूनाइटेड स्टेट्स था ना, वहां एग्जिस्ट करती थी। इंडिया में tyrannosaurus रेक्स की स्पेशी के फॉसिल्स नहीं पाए गए हैं, इसलिए ऐसा बोला जाता है कि इंडिया में ये T.Rex डायनासोर की स्पेशी नहीं थी। इंडिया में डायनासोर्स थे, राजासोरस, नार्मेंदिस, फिर एबिलोसोरिडेरी फैमिली का इंडोसुचस रैप्टोरियस, ये सब थे। देखिए डायनासोर्स की नाना प्रकार की स्पेशी है, यहाँ पे हम T.Rex स्पेशी की बात कर रहे हैं, लेकिन T.Rex स्पेशी के साक्ष्य भारतीय जमीन पे, इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे नहीं मिले। अब पहले भी स्टडी कराई गई है जो कि T.Rex की वॉकिंग स्पीड को एसेस किया है जिन्होंने, और ऐसा बताया गया था कि T.Rex के बोन स्ट्रक्चर के हिसाब से इसकी मैक्सिमम वॉकिंग स्पीड हो सकती थी 7.2 से 10.8 किलोमीटर पर आवर। लेकिन यहाँ पे ये जो नई स्टडी आई है, इस नई स्टडी में डच पैलियोन्टोलॉजिस्ट ने उसके बोन स्ट्रक्चर पे नहीं, उसके टेल के बेसिस पे उसकी स्पीड को आंकने की कोशिश की है।
क्या किया है यहाँ पे पैलेंटोलॉजिस्ट ने? तो भाई देखिए, जब भी कोई पर्टिकुलर जानवर या इंसान चलता है तो उसके बॉडी स्ट्रक्चर से कम से कम एनर्जी वेस्ट हो उस स्पीड में चलता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप ह्यूमन का मैं बेसिक एग्जांपल दूं तो जब हम लोग स्टेप्स लेते हैं तो वो स्टेप्स की लेंथ किस बेसिस पे डिसाइड होती है कि हमारी ऑटोमेटिकली हमारा सिस्टम रेजोनेट करके देख लेता है कि कितने स्टेप्स और किस स्पीड के टेस्ट हम लोग लेंगे, मतलब स्टेप्स लेंगे, कदम लेंगे तो हमारी कम से कम एनर्जी जाएगी। अगर आप देखो जब हम दौड़ते हैं तो बहुत लंबे कदम लेते हैं, तो वो लंबे कदम लेने में कहीं ना कहीं हो सकता है कि हमारी एनर्जी ज़्यादा इस्तेमाल हो रही हो, लेकिन हम ऑप्टिमम कदम लेते हैं जिसमें हमारी एनर्जी कम से कम इस्तेमाल हो रही हो। तो वो ऑप्टिमम कदम इस T.Rex स्पीशीज के हिसाब से क्या थे, इसके लिए ये जो टेल थी आपकी T.Rex की, इसको स्टडी किया गया। T.Rex स्पीशीज की जो टेल है इसमें बहुत सारे लिगामेंट्स होते हैं जो कि रबर बैंड की तरह काम करते हैं, और इनके रेजोल्यूशन को देख के कहीं ना कहीं ये जो लीड ऑथर है स्टडी का, डच पैलेंटोलॉजिस्ट का, जिनका नाम है पाशा वैन बिल्जलर्ड, इन्होंने ये पता किया कि जो टेल है ओवरऑल इस T.Rex के डायनासोरस की लगभग 1000 किलो की थी, और उसमें जो लिगामेंट्स इसके रबर बैंड बना रहे थे उसके हिसाब से जब इन्होंने शोध किया तो पता किया कि भाई जो इसकी मैक्सिमम वॉकिंग स्पीड हो सकती थी, कंफर्टेबल वॉकिंग स्पीड जिसमें इसकी कम से कम एनर्जी वेस्ट हो, वो थी भाई 2.86 माइल्स पर आवर। हालांकि ये इसकी बेस लाइन वॉकिंग स्पीड है, अगर ये तेज दौड़ के चेस करना चाहे तो और तेज भी दौड़ सकता है, बट इसकी base line normal walking speed कितनी होगी, 2.86 माइल्स पर आवर, छह दशमलव चार दशमलव छह किलोमीटर पर आवर। यहाँ पे इन्होंने एक पुराने फॉसिल को भी एनालाइज किया है, एक 39 फुट लॉन्ग T.Rex का फॉसिल पाया गया नीदरलैंड्स में, और जो स्टेप लेंथ प्रिजर्व करके रखी गई है फॉसिलाइज्ड ट्रैक में, उसके मेजरमेंट के बेसिस पे भी इस बेसलाइन स्पीड को यहाँ पे मेजर किया गया। तो कुल मिला के इस न्यूज़ को आपके साथ डिस्कस करने का मतलब क्या है कि भाई T.Rex स्पीशीज के रिस्पेक्ट में रिसेंटली साइंस नाम के जर्नल में भी स्टडी छपी है, और यहाँ पे डच पैलेंटोलॉजिस्ट ने भी स्टडी करी है, ठीक है ना। डच पैलेंटोलॉजिस्ट की स्टडी कहाँ हुई है, रॉयल सोसाइटी ओपन साइंस में, नीदरलैंड्स में। तो ये फैक्टर्स आपको याद होने चाहिए। T.Rex स्पीशीज के बारे में आपको पता होना चाहिए। स्पीड यहाँ पे से कितनी एसेस की गई है, 4.86 किलोमीटर पर आवर। अगर आप सॉरी 4.6 किलोमीटर पर आवर 2.86 माइल्स पर आवर है, ठीक है भाई। फिर बात की जाए कि ये जो हैबिटेट था T.Rex का, ये कहाँ से कहाँ तक था, तो अलास्का इन नॉर्थ अमेरिका से मैक्सिको इन साउथ तक था। तो अगर ये यूएस का वेस्टर्न एज है तो यहाँ ऊपर कहीं आप जाके कह सकते हो अलास्का है, और कनाडा के साथ वैसे लगा हुआ है अलास्का, ओके। और नीचे आ जाइए तो जब साउथ अमेरिका शुरू होता है तो नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका के थोड़ा बीच में आपको कहीं ना कहीं मैक्सिको नजर आएगा। तो इसको हैबिटेट था। देखा जाए तो at any point in time बीस हजार T-रेक्सेस रहते थे, इनकी 1.27 लाख जनरेशंस आई हैं, और ओवरऑल जो टोटल T-रेक्सेस रहे हैं 2 से 3 मिलेनिया पीरियड में या 2000 से 3000 सालों में, उनका नंबर है 2.5 बिलियन। तो ये T.Rex के बारे में एक बेसिक जानकारी थी साइंस एंड टेक में, जो मैंने आपके साथ छोटे से आर्टिकल में डिस्कस की। आई होप कुछ सीखने को मिला होगा। Thank you for watching, have a great.